मंत्रा में आपका स्वागत है। SSC STENOGRAPHER 2022 के अंक जारी हो चुके हैं और अब इसका कितना एक्सपेक्टेड फाइनल कट ऑफ जाएगा उसके बारे में बात किया जाएगा। तो मैंने इस वीडियो में कौन कौन से पॉइंट लिए हैं पहले मैं वो बता देता हूँ। तो सबसे पहले बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो मैं एनालिसिस करता रहता हूँ उनके नंबर, साथ ही साथ में 2018 की कट ऑफ। अब 2018 की मैंने पर्टिकुलर क्यों उठाई है, 2019-20 क्यों नहीं लिया है, क्योंकि 2019-20 में वैकेंसी बहुत कम थी, ठीक है। और 2018 में क्या थी, वैकेंसी ठीक ठाक थी, यानी कि 1400-1500 के आसपास वैकेंसी थी। अभी मैं पूरा डाटा आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप एनालिसिस कर सकते हैं। दूसरी बात, इस बार वैकेंसी आपको पता है अच्छी खासी है। अभी एग्जैक्ट एसएससी ने तो पब्लिश नहीं करी कितनी वैकेंसी है, लेकिन लगभग आप कट ऑफ से भी आइडिया लगा सकते हैं, सॉरी रिजल्ट से आइडिया लगा सकते हैं कि लगभग कितनी वैकेंसी आई है इस बार, ठीक है। अभी कुछ दिन बाद एसएससी जो खुद अपने पोर्टल में डाल देगा फाइनल वैकेंसी लगभग कितनी आएंगी, तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। लेकिन फिर भी आप थोड़ा अनुमान लगा सकते हैं कि इस हिसाब से कितनी वैकेंसी होंगी, जिस हिसाब से रिजल्ट पब्लिश हुआ है और उसके हिसाब से कितना फाइनल कट ऑफ जाएगा। अब आपको पता है कि जो एनालिसिस हुआ है, सॉरी रिजल्ट आया हुआ है, उसके अंक जारी हुए हैं, उसमें कुछ शिफ्ट ऐसी हैं जिनके नंबर अच्छे खासे बढ़े हुए हैं, ठीक है। तो आपको वेरिएशन तो देखने को मिलेगा मिलेगा। जैसे मैंने बहुत सारे कैंडिडेट से अभी बात की हुई है तो ये पता चल रहा है कि जो पहले दिन पेपर हुआ था, यानी कि 16 नवंबर को पहली शिफ्ट, उनमें कैंडिडेट में जो भी कैंडिडेट उनके ज़्यादा ज़्यादा नंबर बढ़े हुए हैं, ठीक है। यानी कि एक कैंडिडेट है उनके 120 नंबर थे, उनके साढ़े आठ नंबर बढ़ के 128 पॉइंट समथिंग हो गए, मतलब उनके साढ़े आठ, एक कैंडिडेट के 9 नंबर बढ़े हैं। ऐसे मतलब नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़े हैं, लगभग लगभग मैक्सिमम लोगों के बढ़े ही हैं। हो सकता है कोई बेलो जो हो जिनके बहुत कम नंबर हो सकता है उनके नंबर घटे हों, तो इसका इफेक्ट आपको फाइनल में देखने को जरूर मिलेगा। भैया मेन तो डिपेंड करता है ना कि कितना नॉर्मलाइजेशन में आप बढ़ रहे हैं और कहाँ पर कंसिस्टेंसी ज़्यादा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि रिजल्ट में कितने कैंडिडेट का पास हुए हैं, क्या क्या पूरा डाटा रहा, पूरा एनालिसिस करेंगे। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। ये आप देखेंगे कि जो रिजल्ट अभी जारी हुआ था प्री का, तो उसके कितने कैंडिडेट यहाँ पर क्वालिफाइड हैं। ओवरऑल स्टेनोग्राफर यदि आप ग्रेड सी में देखेंगे तो तेरह हज़ार सौ कैंडिडेट स्टेनोग्राफर ग्रेड सी में, और इधर आप देखेंगे कि टोटल सैंतालीस हज़ार दो सौ छियालीस कैंडिडेट डी में। तो अभी मैं 2019 वाला 20 वाला भी मैं आपको कट ऑफ दिखाता हूँ, सॉरी डाटा दिखाता हूँ, उससे आपको आइडिया लग जाएगा लगभग कितने गुना कैंडिडेट यहाँ से बुलाए जाते हैं। तो ये 2019 वाला है, इसमें आप देखेंगे 2019 में वैकेंसी बहुत कम थी। पहले आपको पता होना चाहिए कि 2019 में स्टेनोग्राफर ग्रेड सी की 15 वैकेंसी थी, जो बढ़कर 25 से 26 वैकेंसी हो गई थी। फिर भी आप देखेंगे यहाँ 1215 कैंडिडेट जो है सी के लिए क्वालिफाई कराए गए थे। ओवरऑल यदि बात की जाए ग्रेड डी की, तो यहाँ से आपको पता है चार सौ सत्तावन के आसपास वैकेंसी थी ग्रेड डी में, जो जिसके लिए ओवरऑल सात हज़ार सात सौ बानवे कैंडिडेट क्वालिफाई कराए गए थे। और भी मैं दिखाता हूँ दो हज़ार बीस।
बीस वाला ये देखो, ये बीस वाले रिजल्ट हैं। इसमें आप देखेंगे कि तो ओवरऑल छत्तीस सौ आठ कैंडिडेट जो है स्टेनोग्राफर सी के लिए क्वालिफाई किए गए थे और ओवरऑल जो वैकेंसी थी वो 85 थी, लास्ट में घट गई थी, ठीक। और यहाँ से आप देखेंगे तेरह हज़ार चार सौ पैंतालीस कैंडिडेट ऐसे थे जो स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के लिए क्वालिफाई किए थे और ओवरऑल जो वैकेंसी थी सात सौ सत्तावन वैकेंसी थी और वो घट के छः सौ सत्तानवे या छः सौ निन्यानवे ऐसे कुछ वैकेंसी हो गई थी, ठीक। यानी कि आप देखेंगे, मान लो मोटा माटी में 700 वैकेंसी ले लेता हूँ तो लगभग 700 और ये तेरह हज़ार चार सौ पैंतालीस यदि आप ले लें तो 20 गुना से कम, यानी कि लगभग 18 गुना के आसपास कैंडिडेट ऐसे हैं जो लगभग ग्रेड डी में क्वालिफाई किया जा, किए जाते हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे, तो आप ये देखेंगे कि लगभग सत्रह अठारह गुना लगभग कैंडिडेट जो है ये लोग क्वालिफाई कराते हैं ओवरऑल डी के लिए और उसी हिसाब से कराते हैं। सी का इनका कुछ क्राइटेरिया अलग है। 2018 में वैकेंसी सी की लगभग चार सौ पंच, अभी दिखाएंगे मैं, दिखाऊंगा मैं, मैं वो भी आपको लिस्ट, तो उसमें, उसमें लगभग पाँच, सात हज़ार या आठ हज़ार कैंडिडेट हो सकता है क्वालिफाई, उसकी लिस्ट मुझे भी नहीं मिल पाई है। तो मतलब जब वैकेंसी इनकी ज़्यादा होती है ना तो आ, वो क्या नाम है, ज़्यादा कैंडिडेट क्वालिफाई नहीं करते, जबकि जब वैकेंसी कम होती है तो सी के लिए ज़्यादा कैंडिडेट क्वालिफाई करते हैं, ठीक है। तो वैकेंसी 2018 में अच्छी खासी थी और कैंडिडेट जो है लगभग 20 गुने से कम कैंडिडेट मतलब क्वालिफाई किए गए थे। लेकिन अब जब देखेंगे कि 1200 कैंडिडेट तो सिर्फ 15 वैकेंसी पे क्वालिफाई किए गए थे, यानी कि 80 गुना तो कैंडिडेट यहीं मिल जा रहे हैं आपको। और पचासी वैकेंसी पे इन्होंने छत्तीस सौ कैंडिडेट क्वालिफाई किए थे, तो उनका कुछ सिस्टम होगा, वो अभी एग्जैक्ट पता नहीं है। अब जब वैकेंसी क्लियर हो जाएंगी ना कि कितनी वैकेंसी हैं तो एग्जैक्ट पता चल जाएगा कितने गुना ये क्वालिफाई करा रहे हैं, ठीक है। फिर भी आप देखेंगे आपको एक आइडिया इससे मिल जाएगा ग्रेड डी वाली कर से। ओवरऑल सैंतालीस हज़ार दो सौ छियालीस कैंडिडेट यहाँ से क्वालिफाई किए गए हैं। यदि इसमें आप अठारह से डिवाइड कर देंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि लगभग पच्चीस छब्बीस सौ वैकेंसी तो सी की ही है, सॉरी डी की ही है, ठीक है। इसके बाद कुछ वैकेंसी यहाँ पर आपको सी की भी देखने को मिलेंगी। अब एक, एक इन्होंने गड़बड़ किया है कि थोड़ा सा यदि मार्क में वेरिएशन होता है, जैसे आप देखेंगे कि E W, E W S, U R और ओ बी सी के जो मार्क्स हैं वो बिल्कुल आस पास हैं, यानी कि एक सौ तीस पॉइंट सेवन जीरो थ्री और इसके बाद एक सौ उनतीस पॉइंट जीरो फाइव, मतलब एक डेढ़ नंबर का थोड़ा थोड़ा फ़र्क पड़ रहा है। तो अब यदि थोड़ा सा ज़्यादा होता तो और ज़्यादा अच्छा होता, इससे एक आइडिया ये लग जाता कि कितने लोग जो हैं इसके एबव हैं। लेकिन फिर भी आप इससे ऐसा नहीं कि अब ये मैं सोचिए कि जो आप कह रहे हो कि एक सौ तीस से ज़्यादा हो जाता है या अंतर ज़्यादा हो जाता है, नाराज़ हो, इसमें नाराज़ होने की बात नहीं, मतलब एक, एक रफ एस्टीमेट के लिए मैं बता रहा हूँ। ऐसे वो क्या आइडिया मैं देखने के लिए बता रहा हूँ, तो वो ये आप देख सकते हैं। यहाँ से एक जो नोट लिखा होता है कि पैंतीस सौ दस कैंडिडेट जो हैं और ओ बी सी के सोलह सौ चौहत्तर कैंडिडेट ई डब्ल्यू एस के, साथ ही साथ सात सौ छिहत्तर कैंडिडेट एस सी के और एस टी के निन्यानवे कैंडिडेट ऐसे हैं जो यू आर की कैटेगरी से क्वालिफाई हैं। तो आप पिछला जब रिजल्ट देखते होंगे तो उसमें यही होता था, गैप ज़्यादा होता था तो एक एग्जैक्ट पता चल जाता था कि कितने कैंडिडेट हैं जो इतने नंबर के भी ज़्यादा लिए बैठे हैं। तो अभी आप देखेंगे डाटा काफ़ी ज़्यादा है ये।
तो ओवरऑल देखेंगे कि 9000 कैंडिडेट तो खुद ऐसे बैठे हैं जिनके 130 तो ऊपर नंबर हैं और आपके नंबर तो खुद पता आपको चल गए होंगे और नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़े ही बढ़े हैं। तो इसका इफेक्ट देखो फाइनल में बिल्कुल पड़ेगा। हाँ, लेकिन ये ध्यान रखिए कि अब इसमें फ़ायदा आपको क्या मिलेगा, देखो कि स्किल पहले क्या हुआ था, पाँच पाँच छः छः महीने का स्किल हुआ करता था कि कुछ कैंडिडेट ऐसे होते थे, पता चला उन्होंने पेपर दिया, उसके बाद एक दो महीने बाद रिजल्ट आया, पेपर दे के उनको आइडिया लग गया कि इतने नंबर हमारे बने हैं, तो वो प्रिपरेशन करके सी सॉरी डी की स्किल निकाल लिया करते थे। लेकिन अब जो है नए कैंडिडेट बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने रिटर्न दिया, उसके बाद उन्होंने स्किल प्रिपरेशन की तैयारी करना चालू किया, तो उनकी बहुत रेयर केस में होंगे शायद उनके निकल जाएँ, और नहीं तो चांसेस बहुत कम है क्योंकि टाइम नहीं दिया है। और मतलब बहुत सारे कैंडिडेट मेरे जान पहचान में ऐसे जिनके साथ ऐसा होता है कि मतलब वो रिटर्न तो निकाल लेते हैं लेकिन स्किल में नहीं निकाल पाते हैं क्योंकि उनकी स्किल तैयार नहीं हो पाती। अब ज़्यादा टाइम दे दिया जाता मान लो दस महीने का ग्यारह महीने का, तो कोई भी कैंडिडेट ऐसा है उसको पता चल जाए कि हमारे एक सौ पचास नंबर के ऊपर बन रहे हैं और उसको चांसेस हो जाए कि कन्फर्म इसमें सिलेक्शन हो जाएगा, तो पूरी ताकत लगा के तैयार कर लेगा। तो ये आपको एक एडवांटेज मिलेगा कि क्या नाम है, यदि जिस देखो बहुत सारे कैंडिडेट तेरह हज़ार सौ में से बैठे होंगे जो ऑलरेडी पिछले बार स्किल निकाले बैठे हैं, उनके नंबर भी इस बार ज़्यादा हो सकता है किसी कारण उनका सिलेक्शन ना हुआ हो या मेरिट से बाहर हो गए हैं फाइनल से, तो भाई उनका तो होना ही होना है किसी तरीके, तो उनको आप बाहर नहीं कर सकते, उनकी स्किल भी निकलेगी, ठीक है। तो इसका इफेक्ट अब फाइनल में पड़ेगा। और जो रैंडम वाला है, जैसे मान लो कट ऑफ, देखो एक बार क्या हुआ था 2014 या 15 कोई कट ऑफ थी, एग्जैक्ट मुझे नहीं पता, उसमें क्या हुआ था कि स्किल उन्होंने करवाया और स्किल अच्छी आ गई थी, ठीक है, तो उसमें कट ऑफ एक पोस्ट ऐसी थी जिसकी कट ऑफ जो प्री की गई थी उसी कट ऑफ पे फाइनल हो गया था। तो ये आप कह नहीं सकते कि ऐसा नहीं वैसा होगा। हाँ ये है कंफर्म है कि इस तेरह हज़ार सौ कैंडिडेट में जो जो कैंडिडेट लाई कर रहे हैं, यदि उनकी स्किल निकल गई सी डी की किसी की भी, तो उनके चांसेस सेलेक्ट होने के बिल्कुल बहुत ज़्यादा हैं। अब ये मत आप कहिए कि डी वाले क्या उनका नहीं होगा, तो बिल्कुल चांसेस है भैया आप स्किल निकाले और आपके सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा इसलिए होंगे क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट की अभी स्किल ही नहीं तैयार है, ठीक है। तो ये डीमोटिवेट करने वाली मैं बात नहीं करूँ, आप स्किल पे अपना पूरा फोकस दें क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा है नहीं है, ठीक। अब मैं दिखाता हूँ दो हज़ार अठारह का आपको थोड़ा सा डाटा, क्योंकि उसमें वैकेंसी बहुत ज़्यादा थी। ये SSC STENOGRAPHER 2018 की वैकेंसीज हैं और या उसका कट ऑफ है। यहाँ आप देखेंगे टोटल वैकेंसी मैंने लिखी ग्रेड सी की चार सौ तिहत्तर थी और ग्रेड डी की नौ सौ इक्यानवे थी। ओवरऑल आपकी वैकेंसी तीन एक चार सात नौ सात सोलह, चौदह सौ चौंसठ वैकेंसी थी। फाइनल हो गई, कुछ डिक्रीज हो गई थी या थोड़ा सा डाउट है कि फाइनल यही थी शायद। आ, मैंने दो तीन पीडीएफ डाउनलोड किए तो किसी में कुछ किसी में कुछ दिखा रहा, तो ये मान के चलिए चौदह सौ चौंसठ वैकेंसी आई थी पहले, तो हो सकती है टेंटेटिव वाली हो, तो कुछ डिक्रीज हुई होंगी लेकिन वैकेंसी इतनी ही आई थी, ठीक है।
तो फिर भी आपको मोटा मोटी एक आइडिया लग गया कि लगभग मान के चले चौदह सौ भी वैकेंसी कुछ घटी हुई होंगी तो चौदह सौ वैकेंसी थी और इस बार तो उससे दोगुना वैकेंसी है, तो उसके हिसाब से आप खुद आइडिया लगा लीजिए। अब देखिए ज़रा 2018 वाले में क्या हुआ था, ग्रेड सी की जो कट ऑफ थी यूआर की 138 गई थी। ये मैं जो पहली कट ऑफ दिखा रहा हूँ ये प्री की कट ऑफ है, 138 थी, ओबीसी की तैंतीस थी, एससी की एक सौ उन्नीस थी और एसटी की 105 थी। अब जब आप फाइनल कट ऑफ में जाएंगे तो 148 कट ऑफ चली गई थी फाइनल की यूआर की, ओबीसी की 141 थी, एससी की 134 थी, एसटी की 110 थी। यहाँ से आप डिफरेंट देखेंगे प्री के और फाइनल में, तो यहाँ पर 10 नंबर यूआर का था, 8 नंबर ओबीसी था, एससी का 15 नंबर था और एसटी का आप देखेंगे 5 नंबर था। ऐसे यदि आप ग्रेड डी की बात करें तो यूआर की 134 कट ऑफ गई थी और जो है आ, फाइनल कट ऑफ 143 गई थी, ओबीसी की 130 से एक सौ उनतालीस हो गई थी फाइनल, एससी की 113 कट ऑफ गई थी और फाइनल 132 हो गई थी और एसटी की सत्तानवे की थी और फाइनल एक सौ छः थी। अब देखेंगे यहाँ से डी वाले में 9 नंबर का इंक्रीज हुआ था, ओबीसी वाले में आप देखेंगे यूआर में, सॉरी ओबीसी डी में 9 नंबर का, एससी में 19 नंबर का और एसटी में सत्तानवे नंबर का। अब देखो इस बार की कटाव तो भाई देखो आपने खुद देखा डी बहुत कम कम कटाव गई, तो भैया कटाव से बढ़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, इसलिए क्योंकि एक तेरह हज़ार सौ कैंडिडेट तो सीधा सीधा डी में बैठे हुए, सॉरी सी में बैठे हुए हैं, उनके नंबर यानी कि आप देख सकते हैं नौ हज़ार तो मैंने आपको खुद दिखाया, नौ हज़ार कैंडिडेट के तो 130 के ऊपर ही नंबर हैं, यानी कि जो कंसिस्टेंसी आपकी है वो 130 के ऊपर है। और ये अब देखेंगे मतलब ज़्यादा लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, ये मान के चलिए अभी मैंने बहुत सारे कैंडिडेट से बात किया है तो उनके ठीक ठाक नंबर बढ़ रहे हैं, तो वो 130 और 140 के बीच में ज़्यादा लाई कर रहे हैं। और आप जो भी फाइनल कटाव उठा के देखेंगे जहाँ पर लोग ज़्यादा लाई कर रहे हैं उसी से कटाव थोड़ी सी अप हो जाती है, मतलब वहीं अब वहाँ पर आधे आधे नंबर छोड़ो आप दशमलव के एक एक नंबर पे फाइनल पे लोगों का सिलेक्शन नहीं हो पाता है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे अभी हमने बात की है कुछ समय थे कि उनका पॉइंट दो पॉइंट एक पे सिलेक्शन नहीं हुआ है, मतलब उनके बिल्कुल कट ऑफ से बाहर हो गए, मतलब एक एक डेढ़ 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 नंबर तो बहुत ज़्यादा होते हैं, दशमलव एक नंबर दो नंबर ये बहुत बड़ी बात होती है इससे बाहर होने में। तो ये मान के लिए 2018 वाली कट ऑफ थी और इस बार में वैकेंसी ज़्यादा है, तो ये मत आप सोच लीजिए कि डी वाली कट ऑफ पे आप बस सीधा उठा के रख दें, नौ नंबर बढ़ा के आप चेक कर लें। आपको जो सी की जो लिस्ट आई है उस पर आप इंक्रीज करिए, क्योंकि वहीं पर लोग ज़्यादा बैठे हैं, उनके बाद नंबर भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा है, ठीक है। तो अब अभी मैंने आपको पूरी कट ऑफ दिखा दी थी और मैंने पूरी आपको कहानी सेट करके बता दी कि क्या क्या हुआ था, ठीक है। तो अब मैं आपको कट ऑफ दिखाने वाला हूँ फाइनल वाला, आप भी अपने हिसाब से बता सकते हैं। मैंने 2018, 19 और 20 का पूरा डाटा एनालिसिस किया हुआ है, बट उन्नीस बीस का इसलिए मैंने नहीं बताया इसमें क्योंकि इसमें वैकेंसी कम थी और इंक्रीज बहुत ज़्यादा हुआ था और स्किल में भी टाइम लगा था। और 18 वाले में वैकेंसी ज़्यादा थी, इंक्रीज कम हुआ था। इस बार और ज़्यादा वैकेंसी है तो इंक्रीज इसी हिसाब से होगा, ठीक है। तो अब मैं आपको फाइनल का कट ऑफ बताने वाला हूँ कितनी जाएगी, और प्लस माइनस तीन का आप एरर रखिए, ठीक है, उसमें जो भी मैं आपको नंबर बताऊँ। और उस रेंज में यदि आप लाई करें तो स्किल तैयार करना बंद मत करें, उससे थोड़ा बहुत कम भी हो तो ठीक है, क्योंकि स्किल जिसकी निकलेगी उसके सिलेक्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो देखते हैं कितनी कट ऑफ जाएगी।
तो भैया यदि आप स्टेनोग्राफर ग्रेड डी की सी की बात करें तो यू आर में यदि आप 145 से एक हैं तो आपका सिलेक्शन बिल्कुल होने के चांसेस हैं। ऐसे ओबीसी की बात की जाए तो 142 से 144, ईडब्ल्यूएस की 140 से 142, एससी की 130 से 132 और एसटी की 115 से 117। इस रेंज में यदि आप आ रहे हैं स्टेनोग्राफर सी की स्किल निकाल लेते हो तो आपके सिलेक्ट होने के चांसेस बिल्कुल हैं। वो डिपेंड करता है कि आपको बयालीस सौ ग्रेड पे मिले कि छियालीस सौ ग्रेड मिले। ये है मिनिमम कट ऑफ इतने नंबर है तो आपके सिलेक्शन होने के चांसेस बिल्कुल सी में है, ठीक है। अब बात करेंगे डी। तो यदि आप स्टेनोग्राफर ग्रेड डी की बात करें तो जो यू आर की कट ऑफ है वो 136 से 138 के रेंज में यदि आप लाई करते हैं तो आपका स्टेनोग्राफर ग्रेड डी निकल जाएगा। ओबीसी 134 से 136, ऐसे ईडब्ल्यूएस भी 134 से 136, एस टी एस सी का 120 से 122 और एस टी का 100 से 102। इस रेंज में यदि आप आ रहे हैं तो आपका बिल्कुल सिलेक्शन होने के चांसेस बिल्कुल हैं, आप परेशान बिल्कुल ना हो। साथ ही साथ इससे यदि आपके नंबर कम हैं तो ज़्यादा है तो बहुत बढ़िया है, और यदि आपके कम हैं तो आप स्किल में बिल्कुल लगे रहें और कोई दिक्कत नहीं है। जिनके स्किल निकलेंगे, मैं फिर से बार बार कहूँगा, उनके सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि टाइम बहुत कम दिया गया है, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से कट ऑफ रही, आपके हिसाब से कितनी रह सकती कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, यदि मेरा प्रयास सही लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर देना। Thanks for your time.